वंदे भारत ट्रेन में बड़ी लापरवाही सामने आई है भोपाल जबलपूर वंदे भारत ट्रेन के खाने में कौक्रोच मिला है जी हां वंदे भारत ट्रेन से शहडोल जा रहे एक यात्री के खाने में कौक्रोच मिला है यात्री ने एक्स पर पोस्ट कर पिये मोदी और मंतौले से इसकी शिकायत की है यात्री ने जबलपूर रेलवे स्टेशन पर रेलवे अधिकारियों से लिकित शिकायत भी की थी जिसके बाद रेलवे ने ठेकेदार पर 45,000 का जुर्माना लगाया यह तस्वीर आप देख रहे हैं ट्रेंड में आप भी खाना लेते हैं लेकि जब इस तरीके से कोई शिकायते आ जाए या फिर कौकरोच चिपकली जैसी चीज़े दिख जाए तो वाकई में काफी जादा घुसा और आक्रोश जिसके बाद इस व्यक्ति ने शिकायत एक्स पर भी प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी और रेल मंत्राले को टाक कर किया है और साथी वहाँ पर लिखित में आप्लिकेशन दर्श जिसके बाद करमचारी पर 45,000 का जुर्माना लगा और अब बात ओमान की कर लेते हैं जहाँ पर बंधक बनाई गई महिला दिपिका साकुशल बिलाई लोट आई है न्यूज 18 से बातचीत में महिला ने बताया कि उसने ओमान में आठ महिने में कैसे अत्याचार सहे हैं उसने बताया कि ओमान में अभी भी कई महिलाएं फसी हुई हैं अत्याचारों से तंग आकर कुछ महिलाएं चट से भी कूद गई हैं जिससे उनकी जान चली गई उसने बताया कि लड़कियों को जूट बोल कर वहां ले जाया जाता है और उन्हें वहां बेच दिया जाता है उसने भारत सरकार से उन महिलाओं की मदद करने की गोहार लगाई है उसने प्रदेश सरकार और वैशाली नगर विधाय को भी धन्यवाद दिया जिनकी कोशिशों से वो ओमान से सरकुषल अपने वतन लोट सकी है कुछ दिन पहले ही दिपिका ने वीडियो जारी कर ये कहा था कि उसको किस तरीके से प्रतारित किया जा रहा है उसको पीटा जा रहा है मारा जा रहा हैं और जब वो वापस वतन लौटने की बात करती है तो 3,00,000,000 रूपए उससे माँगा जा रहा है जिसके बाद अब सरकुशल वो वापस लौट आई है बनाकर रखी गई दीपीका आप सकुषल भारत लोट आई है और आप देख सकते हैं कि दीपीका हमारे साथ में मौजूद है उसे बाचित करेंगे दीपीका जी कितना कठीन ये दौर था और किस तरह से उस दौर को पार करती हुआ भारत पर वापस बाइगे मैं तो बहुत हिम्मत करी हूँ अपने फैमिली के वज़े से विदायक सरजी के वज़े से और मैडम ने भी मेरा सपोर्ट किया सबसे ज़्यादा तो मिडिया वाले को मैं सभी मिडिया वाले को धन्यवाद करना चाहूंगी मैं जिनके वज़े से यहां खड़ी हूँ अपने बच्चे अपने पती के पास और सबसे ज़्यादा मैं वो भीया क्या नाम उनका मिसरा जी को अगर वो मेरे हस्बंड के सपोर्ट में खड़े नहीं होते विधायक सर्जी के पास वो गए नहीं होते मेरे तकलीफ उन्हें बताए नहीं होते तो मैं यहां इंडिया पे तो नहीं आई होती बंदक उन्होंने इसली बना के रखा तो मुझे घर के बाहर मतलब घर से ना निकल पाऊँ ताकि मैं कंप्लेंड न कर पाऊँ वो यह भी डर में थे कि कंप्लेंड कर दूंगी इसको मारा पीटा गया अब इसको इतना टॉचर किया गए तो यह घर से निकल के भगके तो कंप्लेंड करीगी करीगी इस वज़े से मुझे घर के अंदर ही कैद करके कर दिए कबसे बंढ़ कर कि अब नकर्के ठाड्य विख्याति और इस किस तरह से टोचर किया टोचर यह घर किया जाता था चोटी छोटी गंदी गंदी थी जो मैं बता नहीं सकती मेडिया को सवाल ये उठता है कि भारत से आप उमान तक सफरते करी हैं लेकिन कि गई कैसे हैं ये प्रोसेस कैसे हुआ और क्या आपको बहला फुसला कर ले गया था कि अपने मर्जी से में जाने को रेडी थी क्योंकि अच्छी सेलरी 30-40 ज़र तक की सेलरी कुकिन का मिल रहा है मैं बोली एक लेडी से काफी चोटे घरे काफी चोटे घर ये भी बोला गया जब वहां गई तो मुझे पता चला कि इतने बड़े घर है इतनी बड़ी फैमिली है मुझे जूट क्यों बोले तो बोलते है आतो गई हो तो कुछ कर नहीं जिया सकता है जाना चाती तो पैसा भरो और जाओ एक महिला जो थी वो अबदुल्ला की बहनी है इंडिया से लड़कियों को खाफी अच्छी तसली देता है उसके बाद वो इंडिया भेजता है और लोगों से दो लाक रुपे लेता है जिसके घर में लड़के देता मसकट इंडिया से पूरे लड़की जितने बहुत साइ लड़किया गई ओ करीबन बैंगलोर से एक लेडीज को भेजा है है धराबाद से भेजा है पंजाब से भेजा है बहुत सा लड़कों को भेजने के लिए कोर्बा में चात्र की बेरहमिस से पिटाई का मामला सामने आया